तो यार स्वागत करता हूँ DJ remix Avee player template में। गाइस आज का हमारा टेम्पलेट जो है डीजे राइट वाली है, जैसा कि आप देख ही रहे हो। तो गाइस आज का हमारा टेम्पलेट डाउनलोड कर सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, लेकिन गाइस इसमें आपको कुछ बेसिक सेटिंग्स पड़ेंगी तो मैं आपको वीडियो में कवर करूंगा। अगर आप टेम्पलेट डाउनलोड कर लेते हो तो लोड भी कर लोगे, मगर आपको सेटिंग नहीं मिलेगी, इसलिए वीडियो को पूरे एंड तक जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार जैसे कि मैंने अपना, अपना एवी प्लेयर एप्लीकेशन ओपन कर रखा है और लोड भी कर रखा है। लोड करने के बाद तो कुछ इस प्रकार के देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको सेटिंग करने के लिए पेंसिल आइकन पे क्लिक कर लेना और यहाँ पे आप देखेंगे सबसे पहले गाइस आपको नीचे आना है, इस तरह से नीचे की तरफ आते जाओ आते जाओ सबसे लास्ट में, और यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे जो है क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले तो आपको मोशन ब्लर इफेक्ट ले लेना है कुछ इस प्रकार से। ओके, अब यहाँ से एक किनारे की तरफ तो इस तरह से हल्का होल्ड करना है, ऐसे ऊपर की ओर लेके चले जाना है। गाइस ऐसे हल्का ऊपर हल्का ऊपर करते हुए ऊपर की ओर लेके चले जाना है, जिस तरह से मैं स्क्रॉल करके लेके जा रहा हूँ। तो गाइस बहुत सारे एलिमेंट है, थोड़ा लेट लगेगा गाइस, तो फिर आराम से करना है इसको। कोई इधर गलती से कोई दूसरा एलिमेंट उठा के मत कर देना, अगर दूसरा एलिमेंट उठा के करते हो तो ये गाइस दिक्कत आ सकती है आपको, पूरा सेटिंग जो है बिगड़ जाएगा। इसलिए वीडियो को ध्यान से देखो, मैं जैसे जैसे करूँ वैसा ही कीजिएगा। आपको यहाँ पे लेना कंपोजिशन वन में देख सकते हो, यहाँ पे यू यू आर यहाँ पे आइडियो प्रोवाइडर के नीचे एक इमेज मिलेगा, इसके इमेज के इस इमेज के नीचे जस्ट यहाँ पे आपको छोड़ देना है। इतना कर लेने के बाद आपको जनरल पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हो ब्लेंड मोड में लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर लेना। सॉरी गलत क्लिक हो गया, ब्लेंड मोड पे क्लिक कर लेना अल्फ़ा को, और यहाँ से एड अल्फ़ा पे क्लिक कर देना, एड अल्फ़ा पे। ओके, उसके बाद जनरल को फिर से क्लिक कर लेना, बंद कर देना और अपेरे पेंस पे क्लिक कर लेना। और यहाँ पे आएंगे, सॉरी यहाँ पे जनरल पे ही क्लिक करना है गाइस। यहाँ पे आएंगे, देख सकते हो यहाँ पे मिलेगा बीट कॉन्सेप्ट मोर, इसको आपको क्लिक कर लेना और नॉथिंग पे क्लिक कर देना। इस प्रकार से देख सकते हो, मतलब कि आपको जनरल वाले सेटिंग में क्या करना है, ब्लेंड मोड पे इसको प्री मूला सॉरी प्री अल्फ़ा कर लेना है। और नीचे आइएगा तो यहाँ से देखते हैं मेजर वाट में आपको इसको नथिंग कर लेना है। पहले ये इस पर ये था बीट कैम स्नैक मोड था, इसको मैंने नथिंग कर दिया। देख सकते इतना सेटिंग करने के बाद आपको टेम्पलेट तो पूरी तरह सेटअप हो जाता है। अब आपको अपना इमेज कैसे सेट करना है उसके लिए फिर से पेंसिल आइकन पर क्लिक कर लेना और यहाँ आप देख सकते हो जहाँ पे अपने मोशन ब्लर इफेक्ट लिया है उसके ऊपर में आपको देख सकते हो यूआर इमेज का ऑप्शन मिल जाता है। इस पर आपको क्लिक करके अपना इमेज पिक कर लीजिएगा, जो आप इमेज पिक करना चाहते हो। तो इस तरह से गाइस हमारा टेम्पलेट तो पूरी तरह से सेटअप हो जाता है। और आप यहाँ से डाउनलोड वाले आइकन पे क्लिक करके यहाँ से एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। वीडियो रेशियो आप कुछ इस प्रकार से रख लीजिएगा और यहाँ पे सॉन्ग का टाइमिंग भी सेटअप करके एक्सपोर्ट के बटन पे क्लिक कीजिएगा तो वीडियो जो है एक्सपोर्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड अगर आपको ये टेम्पलेट पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।